नमस्कार, apkaakhbar पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे गुट की गाड़ी फंसती हुई नजर आ रही है। क्यों कह रहा हूँ ये बात? सुप्रीम कोर्ट से ऐसे संदेश आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर को एक तरह से चेतावनी दी है। उसकी बात बताता हूँ, लेकिन उससे पहले क्या हो रहा था। 11 मई 2023 को सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ, पाँच जजों की पीठ थी, जिसकी अध्यक्षता मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ कर रहे थे। उसने विधानसभा अध्यक्ष से कहा था कि एक उचित समय सीमा के अंदर एकनाथ शिंदे और उनके साथियों की सदस्यता पर जो सवाल उठाया गया है, उनकी अयोग्यता के को लेकर जो याचिका दायर की गई है, उस पर फैसला सुनाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी ओर से कोई समय सीमा तय नहीं की। आमतौर पर सुप्रीम कोर्ट स्पीकर के लिए कोई समय सीमा तय करता भी नहीं है, इस उम्मीद में कि स्पीकर जो है उसकी भावना का ख्याल रखेंगे। लेकिन स्पीकर ने कोई समय सीमा तय नहीं की और ऐसा लगा नहीं कि वो इस मामले की सुनवाई जल्दी करने के मूड में है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से 18 सितंबर की तारीख रखी कि 18 सितंबर तक आप हमको बता दीजिए कि आप कितने समय में इसका फैसला करेंगे, एक टाइम टेबल बता दीजिए। उस डेडलाइन को भी स्पीकर ने अनदेखा कर दिया। तो 13 अक्टूबर को सुनवाई हुई तो सु-, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अ-, अब जो है अगली सुनवाई अब 30 अक्टूबर को होनी है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर स्पीकर ट्राइब्यूनल के हेड के तौर पर, उन्होंने कहा टेंथ शेड्यूल में स्पीकर की जो स्थिति होती है वो एक ट्राइब्यूनल के हेड की होती है, उस रूप में अगर फैसला नहीं सुनाते हैं, मतलब फैसले का एक टाइम फ्रेम नहीं तय करते हैं, तो हम अपनी ओर से तय करेंगे, फिर हम 2 महीने का टाइम फ्रेम तय कर देंगे अपनी ओर से। ये चेतावनी दी है। दरअसल मामला क्या है, कुल मिलाकर जो लग रहा है कि मई में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद से, आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर uddhavthackeray ने इस्तीफा न दिया होता तो वो उस सरकार को रिवाइव कर सकते थे। उन्होंने कहा कि अब हम घड़ी को पीछे नहीं घुमा सकते हैं, आप इस्तीफा देकर चले गए, इसलिए अब जो है आपकी सरकार को रिवाइव करना हमारे अधिकार क्षेत्र में नहीं है, वो सरकार रिवाइव नहीं हो सकती। लेकिन eknathshinde और उनके साथियों ने जो बगावत की, उनकी सदस्यता जानी चाहिए, नहीं बनी रहनी चाहिए, इस पर फैसला करने का अधिकार स्पीकर का है, विधानसभा अध्यक्ष का है। और विधानसभा अध्यक्ष दोनों पक्षों की सुनवाई करें, उसके बाद फिर तय करें कि उनकी सदस्यता बनी रहनी चाहिए या नहीं।
स्पीकर इस मामले को लगातार टालते रहे। उन्होंने नोटिस भी दिया, बुलाया भी, सवाल भी पूछे, लेकिन कोई कोई मामला आगे बढ़ता हुआ दिखाई नहीं दिया। तो दूसरा पक्ष सुप्रीम कोर्ट पहुंचा कि स्पीकर मामले को टाल रहे हैं, वो इस मामले में कोई फैसला करना नहीं चाहते। अब आप कुल मिलाकर जो घटनाक्रम हुआ है उससे अंदाज़ा लगाइए, अगर एकनाथ शिंदे गुट का पक्ष मजबूत होता, अगर एकनाथ शिंदे, ये कयास लगा रहा हूं मैं, मैं कोई जानकारी नहीं है, अगर बहुत मजबूत होता तो अब तक विधानसभा अध्यक्ष का फैसला आ चुका होता। विधानसभा अध्यक्ष फैसला टाल रहे हैं। विधानसभा अध्यक्ष हैं श्री राहुल नार्वेकर, जो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं, लेकिन ये माना जाता है कि स्पीकर जो है निष्पक्ष होकर फैसला सुनाएंगे, किसी के साथ पक्षपात नहीं करेंगे। तो राहुल नार्वेकर अभी तक वो कोई टाइम फ्रेम तय नहीं कर पाए हैं। सुप्रीम कोर्ट की इस सुनवाई तेरह अक्टूबर की सुनवाई के बाद भी उन्होंने उनका रवैया जो था उससे लगता है कि अभी वो और इसे टालने के मूड में। उन्होंने कहा पहले तो मुझे ये तय करना पड़ेगा कि कौन सा कदम गैर संवैधानिक है, यानी जो uddhavthackeray और उनके साथियों ने किया, एकनाथ शिंदे के साथियों ने किया, कौन सा कदम गैर संवैधानिक है। एकनाथ शिंदे के साथियों को डिस्क्वालीफाई करने के लिए स्पीकर को, उस समय डिप्टी स्पीकर थे, उनको लिखना, या फिर उन लोगों का बगावत करके जो है वो अलग हो जाना। और टेंथ शेड्यूल जो कहता है उसमें पार्टी की टूट सिर्फ दो तिहाई बहुमत से हो सकती है। दो तिहाई अगर विधायक या सांसद अलग होते हैं तो अलग होकर पार्टी नहीं बना सकते, वो अलग होकर किसी और पार्टी में विलय कर सकते हैं। तो एकनाथ शिंदे के गुट ने दो तिहाई तो हो गए थे, उनकी सदस्य संख्या हो गई थी, चालीस विधायक थे, तो शिवसेना के जो विधायक जीत कर आए थे उनकी संख्या छप्पन थी, तो उसके हिसाब से दो तिहाई बहुमत हो गया था। लेकिन उन्होंने किसी पार्टी में विलय नहीं किया, बल्कि क्लेम किया कि हम असली शिवसेना हैं, और उनको चुनाव आयोग से मान्यता भी मिल गई। चुनाव आयोग ने कहा कि विधायक और सांसद उनका बहुमत जो है वो एकनाथ शिंदे गुट के साथ है, इसलिए उनको पार्टी का सिंबल भी दे दिया, पार्टी का नाम भी दे दिया। यहाँ तक तो मामला हो गया। अब अब uddhavthackeray का गुट चाहता है कि जो चुनाव आयोग का फैसला है उस पर भी सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करे और फैसला दे, बताए कि चुनाव आयोग का फैसला सही है या गलत है। अभी सुप्रीम कोर्ट उसमें नहीं जाना चाहता, पहले वो विधानसभा अध्यक्ष के फैसले का इंतज़ार कर रहा है। विधानसभा अध्यक्ष फैसले को लगातार जो साफ नज़र आ रहा है टाल रहे हैं। आप टालते तभी हैं जब आपका पक्ष कमज़ोर होता है। इसका मतलब यह है कि अगर वो निष्पक्षता से फैसला करेंगे तो ऐसा संभव है, ऐसा संभव है, मैं निश्चित रूप से कुछ नहीं कह सकता, ऐसा संभव है कि एकनाथ शिंदे और उनके साथियों की सदस्यता, विधानसभा सदस्यता चली जाए।
अब ये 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 अगर ऐसा फैसला होता भी है तो इससे सरकार को कोई खतरा नहीं है। राज्य सरकार को फिर भी बहुमत प्राप्त रहेगा क्योंकि 105 सदस्य बीजेपी के हैं और 40 सदस्य अजीत पवार गुट के हैं। 145 ही चाहिए बहुमत के लिए। उसके अलावा छोटी पार्टियों के और कुछ निर्दलीय सदस्य भाजपा का समर्थन कर रहे हैं, तो इसलिए सरकार को, महाराष्ट्र की सरकार को कोई खतरा नहीं है। लेकिन महाराष्ट्र की राजनीति में बड़ा उथल पुथल हो जाएगा। फिर एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री नहीं रह पाएंगे, फिर उनको मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ेगा, उनके सारे साथियों को मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। और अगर उनकी सदस्यता जाती है तो उन, उन सीटों पर उपचुनाव होगा, क्योंकि विधानसभा की लाइफ अभी एक साल से ज़्यादा बची हुई है। तो महाराष्ट्र की राजनीति में एक बहुत बड़ा परिवर्तन हो जाएगा। सवाल है, एकनाथ शिंदे हटेंगे तो मुख्यमंत्री कौन बनेगा, देवेंद्र फडणवीस या अजीत पवार, जो उनकी दिली इच्छा है, सालों से दशकों से इच्छा है। बीजेपी को इस बात का जरूर डर होगा कि अगर एकनाथ शिंदे का इस्तीफा होता है तो अजीत पवार इस बात के लिए दबाव डालेंगे कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाए, क्योंकि फिर ट्रंप कार्ड अजीत पवार के हाथ में होगा। अगर वो समर्थन नहीं देंगे तो सरकार बन नहीं पाएगी, चल नहीं पाएगी, सरकार गिर जाएगी, फिर मध्यावधि चुनाव होगा। तो ये, ये सारी संभावनाएं हो सकती हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो बात कही है उस पर ध्यान देने की बात। टाइम फ्रेम तय करने की चेतावनी देने के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने कहा, यानी वो स्पीकर की मंशा को समझ रहे हैं या उन्होंने अंदाज़ा लगाया है। उन्होंने कहा कि हम ये नहीं होने देंगे कि स्पीकर इस मुद्दे को अगले विधानसभा चुनाव तक टालते रहे। अगर अगले विधानसभा चुनाव तक टालते रहे तो उसके बाद ये, ये पूरी याचिका ही इनफ्रक्चुअस हो जाएगी, उसका कोई अर्थ नहीं रह जाएगा, स्वतः ही समाप्त हो जाएगी। और फिर जो है नया चुनाव होगा, उसके हिसाब से जो रिजल्ट आएगा उस, उसके अनुसार सरकार बनेगी जिसकी बननी होगी। तो सुप्रीम कोर्ट की इस बात से ये बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि सुप्रीम कोर्ट चाहता है कि अगले विधानसभा चुनाव से पहले पहले एकनाथ शिंदे और उनके साथियों की अयोग्यता के मुद्दे पर फैसला स्पीकर सुनाएं। अगर स्पीकर कोई टाइम फ्रेम तय नहीं करते हैं, 30 अक्टूबर को फिर से सुनवाई है और सुप्रीम कोर्ट के सामने सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया ने यह आश्वासन दिया है कि वो इस मामले में दखल देंगे, स्पीकर से बात करेंगे और 30 अक्टूबर को स्पीकर का पक्ष रखेंगे। अब ये लड़ाई दो संवैधानिक संस्थाओं के बीच में खिंचती हुई दिखाई दे रही है। एक तरफ विधानसभा अध्यक्ष का ऑफिस है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट है। और हमने अतीत में ऐसी कई लड़ाइयाँ देखी हैं। आपको याद होगा कि जब प्रश्न के बदले पैसे का का मुद्दा उछला था, कई सांसदों ने पैसा लेकर सवाल पूछा था, महुआ मोइत्रा का भी मामला चल रहा है लेकिन वो अलग मामला है। उस उस समय सोमनाथ चटर्जी स्पीकर थे लोकसभा के।
सुप्रीम कोर्ट उस मामले में दखल देना चाहता था, उन्होंने साफ मना कर दिया। उन्होंने कहा कि ये हाउस का इंटरनल मामला है, इसमें हम किसी अदालत को दखल नहीं देने देंगे और सुप्रीम कोर्ट के नोटिस का उन्होंने जवाब तक नहीं दिया था। इसके अलावा भी कई बार ऐसा हो, हो चुका है कई राज्यों में कि विधानसभा अध्यक्ष और हाई कोर्ट के बीच में इस तरह की रस्साकशी चली है। तो क्या राहुल नार्वेकर सुप्रीम कोर्ट को चुनौती देना चाहते हैं? ऐसा उन्होंने कोई संकेत दिया नहीं है। वो वो ऐसा कोई संकेत न दे, इसके बावजूद अगर वो सुप्रीम कोर्ट की तय की हुई बात को नहीं मान रहे हैं, बार-बार उसको टाल रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट ने ये चेतावनी अंतिम रूप से दे दी है कि अगर 30 अक्टूबर तक उनको टाइम टेबल नहीं मिला कि कितने दिन में इस मामले का निपटारा होगा और कैसे सुनवाई होगी, तो सुप्रीम कोर्ट अपनी ओर से उसका टाइम टेबल तय कर देगा। और सुप्रीम कोर्ट चाहता है कि विधानसभा का अगला चुनाव हो, उससे पहले पहले एकनाथ शिंदे के गुट के सदस्यों की विधानसभा की सदस्यता का मामला तय हो जाए, उस पर फैसला हो जाए। अब आप देखिए, एक इसका दूसरा पक्ष भी है। जो मामला एकनाथ शिंदे गुट के साथ है, कमोबेश उससे मिलता जुलता अजीत पवार गुट के साथ भी है। अजीत पवार गुट ने तो अब दावा भले ही किया हो, लेकिन अभी इलेक्शन कमीशन का कोई फैसला नहीं आया है कि असली पार्टी अजीत पवार का गुट जो है वही असली एनसीपी है। और अजीत पवार ने अपने गुट की किसी और पार्टी में विलय नहीं किया है, तो ऐसे में उनके साथियों की भी सदस्यता जा सकती है। ये जो फैसला होगा एकनाथ शिंदे गुट के बारे में, उसका असर अजीत पवार के फैक्शन पर भी पड़ेगा। तो महाराष्ट्र की राजनीति में पूरा भूचाल आ सकता है। और अगर दोनों पक्षों की, यानी एकनाथ शिंदे का जो गुट है और उसके बाद अजीत पवार गुट के सदस्यों की सदस्यता पर सवाल उठता है, अगर वो अयोग्य घोषित किए जाते हैं, ऐसी कोई स्थिति आती है, तो ये आप मानकर चलिए कि मध्यावधि चुनाव के अलावा और कोई विकल्प नहीं रह जाएगा। तो सवाल है कि क्या महाराष्ट्र विधानसभा का चुनाव समय से पहले हो सकता है? ये सब निर्भर करता है 30 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई होगी उसमें विधानसभा अध्यक्ष का पक्ष क्या रखा जाता है, विधानसभा अध्यक्ष का पक्ष सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट क्या निर्देश देता है, इस पर निर्भर करेगा। और उस निर्देश के मुताबिक क्या फैसला आता है उससे तय होगा कि महाराष्ट्र की सरकार का भविष्य क्या होगा। तो महाराष्ट्र की सरकार का भविष्य अभी अनिश्चित है, सब कुछ कानूनी पचड़ों में फंसा हुआ है। एक तरफ विधानसभा अध्यक्ष है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट है, दोनों के बीच में मामला झूल रहा है। लेकिन लेकिन जो मंशा सुप्रीम कोर्ट की दिखाई दे रही है वो उन्होंने तय कर लिया है कि हम जानबूझकर इस मामले को लटकाने नहीं देंगे। इस मामले का जिस तरफ भी फैसला होना है, मान लीजिए विधानसभा अध्यक्ष दो ही तरह के फैसले कर सकते हैं, या तो एकनाथ शिंदे और उनके साथियों को अयोग्य घोषित कर दें, या कहें कि नहीं अयोग्य नहीं है वो, उनकी अयोग्यता का मामला नहीं बनता है। तो ऐसे में फिर uddhavthackeray का गुट सुप्रीम कोर्ट जाएगा, फिर सुप्रीम कोर्ट उस पर फैसला करेगा कि उनकी अयोग्यता का मामला बनता है कि नहीं, स्पीकर का जो फैसला है वो टेंथ शेड्यूल के मुताबिक है कि नहीं, संविधान सम्मत है कि नहीं। तो ये कानूनी लड़ाई लंबी भी चल सकती है। उसका असर निश्चित रूप से राज्य की सरकार की स्टेबिलिटी पर, स्थायित्व पर पड़ेगा। तमाम प्रश्न चिन्ह लग जाएंगे, अनिश्चितता का माहौल हो जाएगा, विपक्ष हमलावर हो जाएगा, विपक्ष को सरकार के खिलाफ बोलने का मौका मिल जाएगा, विपक्ष जनता के बीच में जाएगा कि देखिए हमारी सरकार जो है गलत तरीके से, गैर संवैधानिक तरीके से गिराई गई। अगर फैसला जो है eknathshinde और उनके साथियों के पक्ष में आता है तो उनका हौसला बढ़ेगा, फिर विपक्ष कमज़ोर होगा। तो ये सब कुछ अभी अनिश्चितता के दायरे में है और 30 अक्टूबर की तारीख मुझे लगता है कि एक ऐसी तारीख है जब महाराष्ट्र की राजनीति की एक दिशा तय होगी। तो 30 अक्टूबर में ज़्यादा दिन नहीं है, इंतज़ार करते हैं। इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।